हलो फ्रेंड्स मैं हूने है और मेरे चनल पे आपका स्वागत है इलेवेरा नहीं खाने वाले जरूर सुने नमबर एक इलेवेरा लीवर को साफ करता है चार चमच इलेवेरा जूस में एक चमच निम्बू का रस मिलाकर पीने से लीवर साफ होकर बिल्कुल नय जैसा हो जाता है नमबर दो, एलेवेरा इसकीन की जलन को ठीक करता है एलेवेरा जेल में नारियल का तेल मिलाकर जलन वाली जगा पर लगाने से जलन तुरंत ठीक हो जाती है नमबर तीन, एलेवेरा मुहासो को ठीक करता है एलेवेरा जेल और पपीते के पेश्ट को मिलाकर मुहासे पर लगाने से मुहासे बिल्कुल ठीक हो जाते हैं नमबर चार एलेवेरा खुजली को ठीक करता है इलेवेरा जूस खुजली वाली जगह पर रोजाना दीन में एक बार लगाने से खुजली की समस्या ठीक हो जाती है नमबर पांच इलेवेरा जोडों के दर्द को ठीक कर देता है चार चमच एलेवेरा जूस रुजाना सुबा साम पीने से जोडो का दर ठीक हो जाता है नमबर छे एलेवेरा पेसाब में जलन को खत्म करता है दो चमच एलेवेरा जिल में थोड़ी सी मिस्री मिला कर खाने से पेसाब में होने वाली जलन तुरन ठीक हो जाती है नमबर साथ, एलेवेरा मस्सों को भी खतम कर देता है एलेवेरा के गुद्दों को मस्सों पर बांधने से मस्से जड़ कर अपने आप खत्म हो जाते है नमबर आठ, एलेवेरा इसकीन को गोरा बनाता है इलेवेरा का गुद्दा निम्बू और सहद बराबर मात्रा में मिलाकर लगाने से इसकीन का रंग गोरा हो जाता है नमबर नौ इलेवेरा रूखे बालों को चमकदार बनाता है इलेवेरा के जूस में मेहदी मिलाकर बालों में लगाने से बाल चमकदार हो जाते है नमबर दस एलेवेरा गाट को भी जड़ से खत्म कर देता है एलेवेरा जिल में हल्दी पाड़र मिलाकर गाट पर लगाने से गाट पीघल कर खत्म हो जाती है नमबर 11, एलेवेरा कब्ज को खतम करता है दो चमच एलेवेरा जूस में एक चुट की काला नमक मिला कर पीने से कब्ज जड़ से खतम हो जाते हैं दोस्तो अगर आपको एग वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और सेया जरू करें और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें धन्यवाद